Hello friends, welcome back to our channel plantss space. आज हम आपको Hibiscus दिखाएंगे कि हमारे पास कौन-कौन से कलर के Hibiscus हैं और आप भी उनको अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो हमारा फर्स्ट Hibiscus ये सिंदूरी लाल कलर का Hibiscus है, जिसको डबल पेटल वाला Hibiscus भी कहते हैं और हिंदी में इसको गुच्छेदार गुड़हल कहते हैं। तो आप इसको भी अपने गार्डन में ऐड कीजिए, काफ़ी सुंदर लगता है और एक ही प्लांट पे कई सारे फ्लावर्स आते हैं अगर आप इसकी अच्छी देखभाल करते हैं। तो हमने इसको टेन इंचेस के पॉट में ग्रो किया हुआ है और प्लांट की ग्रोथ काफ़ी अच्छी है। इस पे दो फूल एक साथ खिले हुए हैं और काफ़ी सारी कलियां भी आई हुई हैं, तो हमारे प्लांट की ग्रोथ अच्छी है। तो सभी Hibiscus की केयर एक सी होती है, इसको चार से पाँच घंटे की सनलाइट चाहिए होती है और वाटरिंग आप इसमें ओवर वाटरिंग ना करें, ज़्यादा गर्मियों में दो बार पानी दें, एक बार सुबह एक बार शाम। और fertilizer आप इसमें ज़रूर दें, जो कि आप गोबर की खाद, कंपोस्ट, काउडंग जो भी आपके पास हो वो आप इसको दे सकते हैं। तो ये पिंक Hibiscus है जो सबसे बड़ा वाला Hibiscus आता है, तो ये भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। Hibiscus summer और रेनी सीज़न में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है, विंटर में इसकी ग्रोथ थोड़ी हल्की हो जाती है, लेकिन कई हाइब्रिड Hibiscus आते हैं जो कि विंटर में भी बहुत अच्छी ग्रोथ करते हैं और फ्लावरिंग भी देते हैं। तो इसको भी आप अपने गार्डन में ऐड कीजिए। बनाना पील fertilizer जो लिक्विड होता है वो अच्छी फ्लावरिंग के लिए दिया जाता है, इसलिए आप उसको ज़रूर अपने गार्डन में ऐड कीजिए, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहां से चेक कर सकते हैं। तो देखिए ये पर्पल Hibiscus है, इसको भी गुच्छे वाला Hibiscus कहा जाता है और ये भी डबल पेटल वाला Hibiscus है। तो सारे Hibiscus जितने भी होते हैं गुड़हल, उनको आप कटिंग से इजीली ग्रो कर सकते हैं। तो रेनी सीज़न चल रहा है, आप ज़रूर इसको ग्रो कीजिए। तो ये टेन इंचेस के पॉट में ये भी ग्रो किया हुआ है, प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी है और एक प्लांट पे चार फ्लावर खिल रहे हैं। तो कभी-कभी तो ऐसा होता है पूरा प्लांट फ्लावर से ही भर जाता है। बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है ये पर्पल Hibiscus. देखिए इसमें काफ़ी सारी फ्लावर बड्स भी आई हुई हैं जो कि नेक्स्ट डे खिलेंगी। तो ये जो फूल होता है ये गर्मियों में केवल एक ही दिन रहता है जो गुड़हल होता है, और सर्दियों में ये दो से तीन दिन तक आराम से रह जाता है। जो हाइब्रिड Hibiscus होते हैं वो सर्दियों में भी फ्लावरिंग करते हैं। तो हमारे पूरे प्लांट पे बहुत अच्छी फ्लावर बड्स आई हुई हैं, फ्लावर्स भी ब्लूम हो रहे हैं। तो ये एक ऐसा पौधा है जो आपको हमेशा फ्लावरिंग देता रहता है, मीन्स आपको एक ना एक फ्लावर इस प्लांट से ज़रूर मिलेगा एक दिन में। तो आप इसमें fertilizer का ध्यान रखिए, वाटरिंग का ध्यान रखिए और सनलाइट का ध्यान रखिए। तो देखिए इसमें कई सारी कलियां भी आई हुई हैं।
तो Hibiscus आपको ऐड करना बहुत ज़रूरी है गार्डन में, बहुत अच्छी फ्लावरिंग देने वाला प्लांट है और इसमें बहुत सारे कलर्स आते हैं, इसकी बहुत सारी वैरायटी आती हैं। अभी हमारे गार्डन में थोड़े कम कलर हैं, हम जल्दी ही और ऐड करेंगे। एक हमारे पास पिंक गुच्छे वाला Hibiscus है, लेकिन वो काफ़ी बड़ा हो गया है तो उसमें ऊपर तक हम उसकी वीडियो नहीं बना सकते, इसलिए उसको हम नहीं दिखा सकते आपको। तो अभी हमने उसकी कुछ और कटिंग्स ग्रो की हैं तो उसमें नीचे जब फ्लावरिंग होगी तब हम आपको उसे ज़रूर दिखाएंगे। और एक Chili Hibiscus आता है जो केवल विंटर में ही फ्लावरिंग करता है, अक्टूबर से उसमें फ्लावरिंग स्टार्ट होती है, तो अभी उसमें फ्लावरिंग नहीं हो रही है। ये रेड देसी Hibiscus है जो कि देसी वाला गुड़हल कहते हैं जिसको, ये भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग देता है। इसका पूरा प्लांट फ्लावर से भर जाता है। और देखिए ये पुराना फूल जो होते हैं इसमें से आप इसको रिमूव करते रहें क्योंकि ये एक्स्ट्रा एनर्जी लेते रहते हैं प्लांट्स की। तो इस तरह से आप इसको रिमूव कर दें। तो इस तरह से हमारे प्लांट बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। ये हमारा येलो Hibiscus है जो कि हमें रोज़ दो फ्लावर तो ज़रूर ही देता है, एक से दो फ्लावर ज़रूर इसमें मिलेंगे आपको। तो ये भी आप ऐड कर सकते हैं, इसमें भी काफ़ी कलर्स आते हैं। तो इनकी कटिंग, जैसे कि आपके पास कोई सिंगल कलर है तो उसका आप दूसरा प्लांट ज़रूर बनाएं, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है हमारा प्लांट मर जाता है, फिर हमें वो सेम कलर नहीं मिल पाता, इसीलिए आप सेम कलर के दो प्लांट बना के रखें अपने गार्डन में। तो ये हमने एक कटिंग ग्रो की थी जिसके साथ एक फ्लावर बड आई हुई थी, और जब हमने ये कटिंग ग्रो कर दी उसके नेक्स्ट डे इसमें फ्लावरिंग हुई थी। देखिए कितना अच्छा इस पर फ्लावर ब्लूम हुआ है। और हमने इस कली को इससे जो कटिंग थी उससे अलग नहीं किया था, तो ये अपने आप ही खिल चुका है। तो ये बहुत सुंदर कलर है और हमारी कटिंग जो है वो भी बहुत अच्छी ग्रो हुई है। तो आप कटिंग ज़रूर ग्रो करें और नॉर्मल गार्डन सॉइल में आप इसकी कटिंग ग्रो करें। वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन ज़रूर प्रेस कीजिए, क्योंकि उसी से आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। तो ये बहुत सुंदर कलर है, तो आप डिफरेंट टाइप के फ्लावर अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं Hibiscus के। तो देखिए ये हमारी वही कटिंग है जिस पे फ्लावर ब्लूम हुआ था और हमारी कटिंग की ग्रोथ काफ़ी अच्छी चल रही है और इसमें फ्लावर बड्स भी आ, आने लगी हैं। तो जल्दी ये हमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग देगा। देखिए कितनी सुंदर फ्लावर बड्स आ गई हैं इस पर और कटिंग की ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी चल रही है। तो आप इसकी कटिंग ज़रूर ग्रो कीजिए क्योंकि रेनी सीज़न चल रहा है। Thank you.